नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रंजित कुमार और हम लेकर आए हैं इंडियन डिफेंस की पांच सबसे बड़ी और लेटेस्ट अपडेट। तो अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर दें। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं आज की पहली अपडेट के साथ। रसिया के rubin design bureau ने इंडियन नेवी के लिए एक innovative hybrid vessel concept design किया है, जिसका नाम बॉस यानी कि border and offshore submersible sentry है। ये एक ऐसा शिप कॉन्सेप्ट है जो सबमरीन और सरफेस पेट्रोल वेसल दोनों की तरह काम कर सकती है। बॉस का डिजाइन मल्टी रोल ऑपरेशन जैसे एंटी सबमरीन वॉरफेयर, सर्विलियंस और ट्रेनिंग के लिए बनाया गया है और ज़रूरत पड़ने पर कॉम्बैट मिशन भी इफिशिएंटली हैंडल कर सकती है। ये वेसल 72 मीटर लंबा है और इसका सरफेस डिस्प्लेसमेंट 1300 टन है, जो इसे एक पावरफुल और वर्सटाइल मिलिट्री एसेट्स बनाता है। बॉस की खासियत इसका एडवांस हल डिजाइन है, जो web precision bow tumble home hull के साथ स्टेबिलिटी बढ़ाता है, रोल रिड्यूस करता है और रडार स्टील्थ इंप्रूव करता है। ये फीचर इसे कोवर्ट मिशन के लिए आइडियल बनाता है। शिप का बो बल्ब में एक सोनार सिस्टम लगाया गया है जो अंडर वाटर थ्रेट्स को बेटर डिटेक्ट करने के लिए बनाया गया है। ये सिस्टम ज़्यादा इफेक्टिवली काम करता है क्योंकि बो बल्ब वाटर रेसिस्टेंस कम करता है और सोनार की सेंसिटिविटी बढ़ाता है। बॉस की स्पीड 21 नॉट तक जा सकती है, जो इसे फास्ट और क्विक रिस्पॉन्स कैपेबिलिटी देता है। इसका ऑपरेशनल रेंज 4000 माइल्स है, मतलब ये लंबे पेट्रोल्स और मिशन के लिए आइडियल है। बॉस का सबसे यूनिक फीचर इसका डुअल फंक्शनली है, जो इसे सरफेस और अंडर वाटर मिशन के लिए इक्वली कैपेबल बनाता है। हाइब्रिड डिजाइन का एक और फायदा यह है कि ये ऑपरेशनल कॉस्ट कम करता है, क्योंकि अलग अलग मिशन के लिए अलग अलग शिप की जरूरत पड़ती है, लेकिन ये दोनों तरह के मिशन कर सकता है। Rubin design bureau Indian company के साथ मिलकर बॉस को कस्टमाइज करना चाहता है, जो इंडिया के कोस्टल डिफेंस और मैरीटाइम सिक्योरिटी के लिए काम आएगा। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि इंडियन एयरफोर्स को एडिशनल AWACS की ज़रूरत है और बॉम्बार्डियर डिफेंस ने अपने ग्लोबल 6000 बिजनेस जेट को Netra Mk1A का बेस प्लेटफॉर्म बनाने का ऑफर दिया है। अभी इंडियन एयरफोर्स के पास Netra Mk1A WACS है, जो Embraer ERJ145 platform पर बेस्ड है, लेकिन ERJ145 का प्रोडक्शन बंद हो गया है, इसलिए इंडियन एयरफोर्स को नए यूनिट्स लेने में मुश्किल हो रही है। ग्लोबल 6000 जेट काफ़ी एडवांस है और इसके ग्लोबल आई जैसे कॉन्फ़िगरेशन में प्रूवन रोल है। ये जेट 12 आवर तक इंडोरेंस दे सकता है, जो ERJ145 से डबल है और रिफ्यूल किए बिना लंबी सर्विलेंस मिशन कंडक्ट करने में हेल्प करता है। इसके पास ग्रेटर पेलोड कैपेसिटी भी है, जो एडवांस सेंसर और इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सिस्टम को एकोमोडेट कर सकती है। बॉम्बार्डियर का experience E W and C modification में भी ग्लोबल 6000 को एक परफेक्ट ऑप्शन बनाता है। वहीं ERJ145 limited range और इंडोरेंस के साथ भी इंडियन एयरफोर्स के लिए रिलायबल प्लेटफॉर्म रहा है। अगर Indian air force ERJ145 को फिर से नेत्रा MK1 के लिए यूज करे तो मेंटेनेंस और ट्रेनिंग में कंटिन्यूटी रहेगी, क्योंकि ये मौजूदा फ्लीट के साथ कॉमन है। मौजूदा ERJ145 को रेट्रोफिट करके A W A C S system लगाना कॉस्ट इफेक्टिव हो सकता है, क्योंकि नए Global 6000 खरीदने से सस्ता पड़ेगा। लेकिन अगर Indian air force Global 6000 को चूज करता है तो उससे एक ज़्यादा कैपेबल प्लेटफॉर्म मिलेगा जो सर्विलेंस कैपेबिलिटी को इन्हेंस करेगा। बॉम्बार्डियर डिफेंस का कमिटमेंट और Global 6000 की ऑनगोइंग प्रोडक्शन इसे लॉन्ग टर्म सस्टेनेबिलिटी के लिए एक अच्छा ऑप्शन बना देता है। इंडिया की स्वदेशी डिफेंस प्रोडक्शन को एक बड़ा बूस्ट मिलने वाला है, क्योंकि GTRE, जो डीआरडीओ का एक इंपॉर्टेंट R&D wing है, अपने स्मॉल टर्बोफैन इंजन का लिमिटेड स्केल प्रोडक्शन शुरू करेगा एक प्राइवेट कंपनी के साथ मिलकर। ये इंजन 2026 तक तैयार हो जाएगा और ये खास तौर से सबसोनिक क्रूज मिसाइल और यूएवी के लिए डिजाइन किया गया है। STFE engine की थ्रस्ट कैपेसिटी 400 kg है और ये सबसोनिक क्रूज मिसाइल को लॉन्ग डिस्टेंस तक वॉरहेड डिलीवर करने में हेल्प करता है। सबसोनिक मिसाइल जनरली 0.8 माक की स्पीड पर चलती है और इनमें कन्वेंशनल या न्यूक्लियर वॉरहेड भी हो सकता है। यह इंजन स्विफ्ट यूएवी में भी यूज होगा, जो इंटेलिजेंस गैदरिंग, सर्विलियंस और रिकोनेसेंस जैसे टास्क के लिए आइडियल है। ये यूएवी मिलिट्री ऑपरेशन में एजिलिटी, प्रिसीजन और इंडोरेंस की वजह से काफ़ी जरूरी हो सकता है। STFE की डिजाइन और स्पेसिफिकेशन में ये इंजन सबसोनिक स्पीड के लिए परफेक्ट है। ये लोअर एल्टीट्यूड पर लॉन्ग इंडोरेंस फ्लाइट करने के लिए जरूरी पावर प्रोवाइड करता है, जो उन मिशन के लिए इंपॉर्टेंट है जो लंबी टाइम तक एयर कवरेज चाहते हैं। इसका कॉम्पैक्ट साइज और थ्रस्ट टू वेट रेशियो इसे मिसाइल और यूएवी में इंटीग्रेट करना काफ़ी आसान बनाता है। इंजन को GTRE में एक्सटेंसिव टेस्टिंग के बाद अप्रूव किया गया है, जो इंश्योर करता है कि ये इंडियन आर्म फोर्सेस के ऑपरेशनल रिक्वायरमेंट को मीट करेगा। अगर प्रोडक्शन फुल स्केल तक पहुंचता है तो 2028 तक ये STFE project India की सबसोनिक क्रूज मिसाइल का एक इसेंशियल हिस्सा बन सकता है। इसका लोकल प्रोडक्शन इंडिया के एरोस्पेस सेक्टर के लिए एक सिग्निफिकेंट अचीवमेंट है, जो ग्लोबली डिफेंस एक्सपोर्ट में भी हेल्प करेगा और इंडिया को सबसोनिक मिसाइल और यूएवी मार्केट में एक स्ट्रॉन्ग पोजीशन देगा। एल्बिट सिस्टम एक इजरायली डिफेंस कंपनी है जो अपने autonomous towed howitzer ordnance system को इंडियन आर्मी के लिए एक इंपॉर्टेंट कंटेंडर बना रही है, जो 400 टाउट गन सिस्टम खरीदने जा रही है। ATHOS एक long endurance 155 mm 52 calibre artillery system है, जो अपनी एडवांस फीचर के लिए जाना जाता है। एल्बिट ने 70% स्वदेशीकरण का प्रॉमिस किया है, जिससे कॉस्ट कम हो सकती है और ये ATHOS को इंडिया के धनुष गन से ज़्यादा अट्रैक्टिव बना सकता है। लेकिन फिर भी एल्बिट को TASL और भारत फोर्ज से कंपटीशन फेस करनी पड़ेगी, जो ATAGS का 15 टन वेरिएंट डेवलप कर रहा है। ATAGS एक DRDO का डिजाइन है जो ज़्यादा रेंज और क्विक डिप्लॉयमेंट फीचर देता है। ATAGS का 307 यूनिट्स का कॉन्ट्रैक्ट मिलने वाला है और इसका स्वदेशी डिजाइन इंडिया के स्वदेशीकरण गोल के साथ अलाइन करता है। लेकिन ATAGS का कॉस्ट ATHOS से ज़्यादा हो सकता है, जो प्राइस के हिसाब से डिसाइडिंग फैक्टर बन सकता है। इस कंपटीशन में दो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, जो कि प्राइस और स्वदेशीकरण है। अगर प्राइस सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्टर होगा तो एल्बिट का ATHOS लोवेस्ट बिड बन सकता है। दोनों कंपनी अपने प्रोडक्ट को डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग में डेवलप करने का प्रॉमिस कर रही है, लेकिन ATAGS का डिजाइन और इंजीनियरिंग फुल्ली स्वदेशी है, जो इंडिया के आत्मनिर्भर भारत विजन को सपोर्ट करता है। एल्बिट का ATHOS कॉस्ट इफेक्टिव और प्रूवन टेक्नोलॉजी ऑफर करता है, लेकिन अगर ये सिलेक्ट होता है तो स्वदेशी डिफेंस कैपेबिलिटी को लेकर क्वेश्चन उठ सकते हैं। रक्षा मंत्रालय को इस डिसीजन में केयरफुली अपनी प्रायोरिटी को समझना होगा, क्योंकि ये डिसीजन इंडिया के डिफेंस इंडस्ट्री और आत्मनिर्भरता पर सिग्निफिकेंट इंपैक्ट डालेगा। Retired lieutenant general P R Shankar, जो इंडियन आर्मी के former director general of artillery थे, उन्होंने रिसेंटली बताया कि उनकी टीम आईआईटी मद्रास में Pinaka multi barrel rocket launcher system के लिए रैमजेट प्रोपल्सन टेक्नोलॉजी डेवलप कर रही है। इस टेक्नोलॉजी का यूज करने से पिनाका की रेंज तीन गुना बढ़ सकती है, जो इंडिया के आर्टिलरी कैपेबिलिटी को नया बूस्ट देगा। अभी पिनाका एम के टू में high energy composite solid fuel rocket लगा है, जिसका रेंज 75 किलोमीटर तक है। अगर रैमजेट प्रोपल्सन सिस्टम ऐड किया जाता है तो इससे रेंज बढ़ेगी और साथ ही सिस्टम की टैक्टिकल वर्सटिलिटी भी बरकरार रहेगी। रैमजेट प्रोपल्सन एक एयर ब्रीथिंग इंजन डिजाइन होता है, जो व्हीकल को फॉरवर्ड मोशन से हवा को कंप्रेस करता है और फ्यूल के साथ मिक्स करके इग्नाइट करता है, जिससे थ्रस्ट जनरेट होता है। ये ट्रेडिशनल रॉकेट मोटर से अलग है, क्योंकि रॉकेट मोटर में फ्यूल और ऑक्सीडाइजर दोनों होते हैं, जबकि रैमजेट सिर्फ एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन का यूज करता है, इसलिए ये हाई स्पीड पर ज़्यादा एफिशिएंट होता है। अगर पिनाका एम के टू का solid fuel rocket motor ramjet से रिप्लेस किया जाए तो इससे रेंज तीन गुना बढ़ सकती है। इस एक्सटेंडेड रेंज का मतलब है कि Pinaka M B R L enemy के असेट्स को दुश्मन के टेरिटरी में गहराई तक टारगेट कर सकता है। लेकिन रैमजेट प्रोपल्सन को पिनाका सिस्टम में फिट करना आसान नहीं है। इसके लिए रॉकेट के एरोडायनेमिक्स और प्रोपल्सन सिस्टम में कुछ सिग्निफिकेंट चेंज करने पड़ेंगे। रैमजेट इंजन को डेवलप करने के लिए एडवांस मटेरियल्स और मैन्युफैक्चरिंग टेक्निक की जरूरत होगी, जो शायद कॉस्ट को भी इंक्रीज कर सकता है। इंडिया के मिलिट्री मॉडर्नाइजेशन पर अपडेट्स के लिए बने रहिए। बाकी लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें।